Hello दोस्तों, उम्मीद है आप अच्छे से होंगे। Cryptocurrency trading में सम टाइम ऐसी सिचुएशंस आती रहती हैं जब हमारा 100% पोर्टफोलियो या फंड्स ट्रेड में स्टक हो जाते हैं। ऐसा अमूमन तब होता है जब मार्केट्स अचानक से क्रैश हो जाएं या फिर आपने जो ओल्ड कॉइन्स बाई किए होते हैं इनकी प्राइसेस अचानक से डंप हो जाएं। As a result of this सारे के सारे फंड्स स्टक हो जाते हैं। ना तो हम loss recover कर पाते हैं, ना ही अदर बाइंग अपॉर्चुनिटी से फ़ायदा उठा सकते हैं, क्योंकि हम मार्केट के चुंगल में बुरी तरह फंस चुके होते हैं। तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। I have one solution for you. ना तो आपको फ्रेश इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत है, ना ही आपको अपने फंड्स एक्सट्रीम loss में सेल करने की ज़रूरत है। वीडियो शॉर्ट है इसलिए बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखें और अपनी राय भी दें। आइए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि वो कौन सी ऐसी रीजंस हैं जिसकी वजह से आपके जो फंड्स हैं वो 100% स्टक हो चुके हैं। क्योंकि 100% फंड स्टक होने का मतलब है कि आपके पोर्टफोलियो की जो कंडीशन है इस टाइम पे बहुत ही बैड है, वो अच्छी नहीं है। आपको कुछ रीजंस मैं पहले बताऊंगा जो अमूमन बाहिस बनती हैं 100% पोर्टफोलियो स्टक होने का, ठीक है, ताकि आप फ्यूचर में ये मिस्टेक ना कर सकें। साथ ही आपको trading स्ट्रेटजी भी बताता हूं कि अगर सम टाइम ऐसा भी हो जाता है कि मार्केट हमें चांस ही नहीं देती है, एकदम से मार्केट क्रैश हो जाती है और हमारे फंड्स जो हैं वो 100% स्टक हो जाते हैं, तो इन that case में loss कैसे recover किया जा सके विदाउट एनी फ्रेश इन्वेस्टमेंट, ठीक है, और इसके अलावा अदर बाइंग अपॉर्चुनिटी से कैसे फ़ायदा उठाया जा सके, ठीक है। ये आपको मैं टेक्निक बताता हूँ, बहुत ही सिंपल और बहुत ही अच्छी टेक्निक है जिसको आप इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। पहले मैं रीजंस बताता हूँ, फिर हम उस टेक्निक की तरफ आते हैं। नंबर 1 पे जो रीज़न होती है, आप अपने आप से ये क्वेश्चन करें कि ऐसा तो नहीं है कि आपने सारे के सारे फंड्स एक ही कॉइन में इन्वेस्ट कर दिए हैं, ये सोचते हुए कि फलां डेट पे इसकी कोई न्यूज़ आ रही है, ये कॉइन पंप करेगा, कि ऐसा तो नहीं है। अगर ऐसा है तो ये मिस्टेक नेक्स्ट टाइम बिल्कुल भी मत कीजिएगा, क्योंकि क्रिप्टो करेंसी एक हाईली वोलेटाइल मार्केट है, किस टाइम पे क्या हो जाए कुछ भी पता नहीं होता। आप अपने पोर्टफोलियो को हमेशा डाइवर्सिफाई रखें, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन इसी से मिलता जुलता है, क्या ऐसा तो नहीं है कि आपके पोर्टफोलियो में कोई डाइवर्सिफिकेशन का एलिमेंट ही नहीं है? ऐसा तो नहीं सिर्फ 2 या 3 कॉइन ही बाई करके रखे हुए हैं, सही है। अगर ऐसा है तो प्रॉपर वे में अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करना सीखें, सही है। डिफरेंट डिफरेंट कॉइन्स में इन्वेस्ट करें इक्वल अमाउंट के साथ, या जैसे भी आपको लगता है कि ये एक स्ट्रॉन्ग कॉइन है इसकी अच्छी न्यूज़ आई तो उसमें थोड़े से फंड ज़्यादा इन्वेस्ट कर दें, बाकियों में थोड़े थोड़े कम कर दें, लेकिन डाइवर्सिफाई करें, ठीक है। थर्ड जो रीज़न ये होता है कि ऐसा तो नहीं है कि सारे के सारे आपने कॉइन ऐसे बाई कर लिए, चाहे वो हाई प्राइसेस पे ही क्यों ना हो, जो कि न्यूज़ बेस पे हो, टोटली न्यूज़ बेस ही आपका पोर्टफोलियो चल रहा हो। अगर मार्केट में एक भी बैड न्यूज़ आ गई आपका तो फंड सारे के सारे स्टक हो जाएंगे। बहुत सारे लोग ये नहीं सोचते हैं, वो वीडियोस देखते हैं यूट्यूब पे, फलां डेट को ये इवेंट है, फलां डेट को ये इवेंट है, और अपने पोर्टफोलियो को 100% इन कॉइन्स में इन्वेस्ट कर देते हैं, है ना। ये भी एक बड़ी मिस्टेक है जिसकी वजह से आपका पोर्टफोलियो जो 100% स्टक हो सकता है। इसके अलावा आप ये देखें कि ऐसा तो नहीं है कि सारे के सारे कॉइन आपने टॉप गेनर्स वाले ही उठाए हों कि जी अभी ये 500% पे था तो 700 पे तो चला ही जाएगा क्योंकि आजकल तो सारे 1000% पे जा रहे हैं, या ये 70% पे है, फलां यूट्यूबर ने बताया था कि ये 150% जाएगा उसमें इन्वेस्ट कर दिया, कि ऐसा तो नहीं है। अगर ऐसा है तो टॉप गेनर में इन्वेस्ट करना छोड़ दें क्योंकि वो ऑलरेडी हाई प्राइसेस पे होते हैं तभी टॉप गेनर में होते हैं, सही है। तो last but not least, Telegram channel के ऊपर आपको मैं बहुत सारी ऐसी वजूहात बताता रहूँगा, मैं guide भी करता रहता हूँ। अगर आप टेलीग्राम चैनल पे नहीं हैं तो आप टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आपको मार्केट के इंस्टेंट अपडेट्स भी दी जाती हैं, फ्री में बाइंग एंड सेलिंग सिग्नल्स भी प्रोवाइड किए जाते हैं। Crypto notes Telegram channel को ज्वाइन करने के लिए जो लिंक है आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। लास्ट बट not least, कि ऐसा तो नहीं है कि आपके पोर्टफोलियो में स्पेयर BTC या USDT की कोई जगह ही नहीं है। अगर ऐसा है तो फिर काइंडली स्पेयर फंड्स रखा करें, क्योंकि आपके पास स्पेयर फंड्स हों तो ही आप loss recover कर सकते हैं, ठीक है। अभी आती है उस सिंपल टेक्निक की तरफ जो कि मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं कि वो क्या है, ठीक है। ये देखिएगा, मैंने एक सिंपल सा एक ग्राफ कह लें या इसको डाटा बोल लें, मैंने ये लिखा हुआ है। फर्ज करें कि आपके पोर्टफोलियो में 10 कॉइन्स हैं जो कि सारे के सारे स्टक हो चुके हैं, ठीक है। 100 100 डॉलर आपने इक्वली अमाउंट में इन्वेस्ट किया है या आपने डिफरेंट अमाउंट के साथ इन्वेस्ट किया है, दोनों एग्जांपल के तौर पे मैं आपको समझा देता हूँ, आसान है। Trade number 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 100 100 डॉलर आपने इन्वेस्ट किए हुए हैं। आपका जो टोटल पोर्टफोलियो है, ये मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, डिफरेंट हो सकता है, वो $1000 का है, ये एग्जांपल नंबर 1 है। और इक्वल अमाउंट आपने इन्वेस्ट की है और आपका अनफॉर्चुनेटली आपके सारे के सारे जो फंड्स हैं वो स्टक हो चुके हैं। अब क्या किया जाए? अब मार्केट भी recover हो रही है, आपके पास अदर फंड्स जो हैं अवेलेबिलिटी भी नहीं है, फ्रेश इन्वेस्टमेंट भी नहीं कर सकते हैं, तो क्या किया जाए?
तो इस मामले में आपको ये करना चाहिए, एक लाइफ लाइन देनी चाहिए अपने पोर्टफोलियो को। वो ये है कि आप कोई भी एक सिंगल कॉइन ना लें कि उसको आप loss पे सेल करके निकल जाएं, 100% loss जो है उसको एक्सेप्ट कर लें, जी आज 20% है मैं निकल जाता हूँ इसमें, मैं फिर किसी और कॉइन में इन्वेस्ट कर लेता हूँ क्योंकि उसकी न्यूज़ अच्छी आ रही है, या कोई बहुत अच्छा कॉइन है वो एक्सट्रीम डिप में चला गया, आपको लगता है कि आपको ये वाला कॉइन बाई करना चाहिए था, मैंने ये वाला कॉइन बाई कर लिया, तो इन that case में एक सिंगल या दो कॉइन सेल करके अपने पोर्टफोलियो पे नेगेटिव मार्क ना लगाएं, सही है, क्योंकि इससे आपको नुकसान ही होगा। आप दूसरे फ़र्ज़ करें आपको 20-20% loss हो रहा है, आप 40% पे दो कॉइन लेके निकल जाते हैं, तो क्या जिस ओल्ड कॉइन में आप बाई करने जा रहे हैं आपको लगता है कि वो आपको 40% प्रॉफिट दे सकता है? अगर उसने 40% प्रॉफिट नहीं दिया फिर भी आप loss में हो। तो आप क्या करें कि 5-5% जो है वो सारे के सारे जो कॉइन्स हैं वो सेल कर दें, ठीक है। अगर आपको लगता है कि आपके पास $1000 हैं तो आप 5-5% कर दें या 10-10% इक्वली अमाउंट जो है वो निकाल लें। उससे क्या होगा कि आपके पोर्टफोलियो पे कोई इतना खास फर्क नहीं पड़ेगा। देखिए 5% loss हो गया, 5% या 10-10% loss जो भी है, आप 10% अगर करते हैं, loss की मैं बात नहीं कर रहा, हो सकता है किसी में आप सिर्फ 2% loss हो, 5-5% आप सारे कॉइन्स में निकालें या 10-10% निकालें। सपोज करें आपने 10% निकाल लिया तो आपके पास $100 आ गया। अब उस $100 को सेंसिबली ट्रेड करें, सही, किसी एक्सपर्ट की राय ले लें या आप प्रॉपर स्टॉप loss के साथ, या फिर कोई ऐसा कॉइन जो आपको लगता है कि आपको श्योर श्योर प्रॉफिट दे सकता है, तब आप उसमें इन्वेस्ट करें उन $100 को या उस $50 को जो आपने यहाँ से निकाले हैं 5-5% करके या 10-10% करके, ठीक है। तो आपके लिए एक फंड आ गया है जिससे आप अदर बाइंग अपॉर्चुनिटी से फ़ायदा उठा सकते हैं, उससे आपको जो प्रॉफिट मिलता है, ठीक है। तो आपके पास इसका मतलब है 100 था, 10% या 20% उस ट्रेड से प्रॉफिट हो गया, आपके पास हो गया 120 USDT या डॉलर्स। तो फिर उसमें आप उस कॉइन में इन्वेस्ट करें जो कि सबसे ज़्यादा loss में है आपके, ताकि उससे loss जल्दी recover हो सके या फर्दर आप बाइंग अपॉर्चुनिटी से फ़ायदा उठा सकते हैं। और वन बाय वन जैसे आपके ओल्ड कॉइन्स recover होते जाएं तो आप उसको BTC या USDT में लेके आते रहें। इस तरह आपकी ट्रेड रुकेगी नहीं, आप स्टक नहीं रहेंगे एक पॉइंट पे। सेकंड एग्जांपल ले लेते हैं, फर्ज करें ट्रेड वन में $100 है, सेकंड ट्रेड में $200 है, 250 है आपकी थर्ड ट्रेड में, फोर्थ में आपने $100 इन्वेस्ट किया हुआ, फिर 300, डिफरेंट डिफरेंट प्राइसेस में आपने डिफरेंट डिफरेंट कॉइन्स बाय किए हुए हैं। अब आप क्या कर सकते हैं इस मामले में, सेम स्ट्रेटजी में आप क्या करें, इन सब में से 10-10% निकालें।
सपोज करें कि आपके पास टोटल पोर्टफोलियो है $2700 का, ये सब टोटल है, इसका मैंने निकाला है, वो डिफरेंट भी हो सकता है, आपके पास 1500 भी हो सकते हैं, आपके पास 2000 भी हो सकते हैं, ज़्यादा भी हो सकता है, ठीक है। तो बजाय एक या दो कॉइन सेल करने के बजाय आप क्या करें कि उन सब में से 5-5% निकालें, जो कि मैंने आपको यहाँ पे बताया है। अगर आप 10% निकालते हैं तो आपके पास हो गए $270, एक अच्छी हैंडसम अमाउंट है जिससे आप अदर trades करके अपने losses भी recover कर सकते हैं, आपकी ट्रेड भी स्टक नहीं हो सकती है। तो most of the people traders क्या गलती करते हैं, वो क्या करते हैं कि 3 या 4 कॉइन जो है वो सेल कर देते हैं, या सारे के सारा पोर्टफोलियो भी कई ऐसे जाले होते हैं जो कि सारे के सारे फंड्स या 50% जो फंड्स हैं वो सेल कर जाते हैं कि ताकि वो अदर trades में जंप ले सकें। ऐसा ना करें, इस तरह आपको एक दिन ऐसा आएगा कि आपका जो पोर्टफोलियो वो 50% डाउन चला जाएगा या 60% डाउन चला जाएगा, और पैनिक भी ना हुआ करें, सही है। डंप आते रहते हैं, समटाइम बुल ट्रैप होते हैं, बुलिश ट्रैप होते हैं, काफ़ी होते हैं, या बेरिश ट्रैप होते हैं। तो इन that case में मार्केट समटाइम आप टाइम अलाउ करें तो आपके फंड recover हो जाएंगे टाइम टू टाइम। अगर एक्सपर्ट की कोई आपको एडवाइस चाहिए होती है, आप किसी एक्सपर्ट को जानते हैं, आप उनसे कांटेक्ट भी कर सकते हैं। अगर आप मुझसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आपको मेरा Email Address मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप मुझसे भी राय ले सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह पोर्टफोलियो का मैनेज करें अगर आपके 100% जो है वो फंड स्टक हो जाएं। अगर आपको लगता है कि आपको 1% भी नॉलेज मिला है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। Happy trading, take care, bye bye.